स्क्रोफी चैनल के नाजरीन आप ये तो जरूर जानना चाहेंगे कि कैसी इंटरनेट का डाटा एक जगा से दूसरी जगा सेकंड में पहुँँ जाता है। इसके इलावा इंटरनेट क्यों स्लो होता है और इसकी घराबी की क्या वजुहात होती है। आईए इसकी मुकमल तफसिल इस वीडियो में जानते हैं। आम तोर पे ये समझा जाता है कि हम आउनलाइन इंफॉर्मेशन हवा से यनि सेटलाइट्स के जरीए हासिल करते हैं। जबके हकिकत ये है कि जिस कदर डेटा हवा में मुझूद है इससे कहीं ज्याता डेटा समूंदर में मुझूद पलास्टिक की तारों जिनें फाइबर आप्टिक्स केबल कहा जाता है इसके जरीए दुनिया के एक कोने से दूसरे कोने तक मुंत्किल किया जाता है। लेकिन इदर वही सवाल कि इसका working principle क्या है असल में fiber optics cables के जरीए information को एक जगा से दूसरी जगा पहुँचाने के लिए data को रोशनी में convert किया जाता है चुंकि रोशनी की speed तेज तरीन होती है लहाजा इस data को second में एक जगा से दूसरी जगा पहुँचाया जा सकता है इस मकसद के लिए एक science ही असूल total internal reflection का इस्तमाल किया जाता है इस असूल के तहट जब रोशनी को एक specific wavelength और angle के तहट fiber optics में दाखिल किया जाता है तो वो खुद बखुद reflect होती रहती है और तवील फासला जल्द ही तैग कर लेती है लेकिन fiber optics के material की खराबी या किसी और technical वज़ा से रास्ते में data transfer slow होने या data के जाया होने का खतरा रहता है लहाजा हर 70 km के बाद repeaters लगाए जाते हैं fiber optics को जबीन से समुदर में दाखिल करने के लिए cable landing stations बनाए जाते हैं जहां से cable को समुदर से निकाला या दाखिल किया जाता है ये तो था working principle लेकिन अब इसके structure को समयने की कोशिश करते हैं fiber optics cables को बनाते वकत इस बात का خصوصी ख्याल रखा जाता है कि ये इस कदर strong हो कि समुदर की तह में उन्हें कोई नुकसान ना पहुचा सके इस मकसद के लिए fiber optics को 8 layers पर मुझतमिल एक structure के जरीए बनाया जाता है इस structure के सबसे अंदरुनी हिस्से में वो तार होती है जिसमें data यनी रोशनी सफर करती है इसका size 20 mm तक होता है यनी एक इनसानी बाल के बराबर फिर इसके उपर 7 layers चड़ाई जाती है ताके इसकी सेट्रेंट को बढ़ाया जा सके इन layers में copper, steel, aluminum और polythene इस्तमाल की जाती है आम तोर पे fiber optics की उमर 25 साल तक होती है जिसके बाद उन्हें तबदील कर दिया जाता है एक मील लंबी fiber optic cable को त्यार करने में 40,000 डालर का खर्चा आता है इसकी इलावा मुक्तलिफ natural disasters और sea creatures इसे नुकसान भी पहुँचाते रहते हैं लेकिन companies इसको 40 repair कर लेती है मजीद हिफाज़त के लिए optical fiber वाले area में fishing की इजाज़त नहीं दी जाती और ships को भी इस area से दूर रहने का कहा जाता है अगर बात optical fiber की speed की की जाए तो advanced optical fiber 24 terabyte पर second के हिसाब से data transfer करती है यनि आप एक second में 12,000 HD movies transfer कर सकते हैं ये था optical fiber का structure और इसका procedure उमीद है इस वीडियो से आप optical fiber के बारे में काफी कुछ जान चुके होंगे इसी के साथ हमें इजाज़त दीजिए मिलते हैं एस्टोफी की नई वीडियो के साथ